मुझे झूठ बोलने का अफसोस है। मुझे गाली देने का अफसोस है। मुझे चोरी करने का अफसोस है। तो आइए जानते हैं इस तरह के Sentences को English में बोलने के लिए हम किस structure का यूज करते हैं। इस तरह के Sentences को English में बोलने के लिए हम जिस structure का यूज करते हैं वो ये है, रेग्रेट हैविंग प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म। इसका हिंदी मतलब होता है का अफसोस है, या फिर का दुख है, या फिर का पछतावा है, यानी कि कोई काम करने का अफसोस है, तब हम इस structure का यूज करते हैं। आइए इसका रूल देख लेते हैं। इसके रूल के लिए सबसे पहले आएगा सब्जेक्ट और उसके बाद आएगा रेग्रेट या फिर रेग्रेट्स, और उसके बाद आएगा हैविंग, और हैविंग के बाद आएगी वर्ब की थर्ड फॉर्म, और लास्ट में आएंगे अदर वर्ड्स यदि हैं तो। सिंगुलर सब्जेक्ट होने पर रेग्रेट्स हैविंग का यूज करेंगे और प्लूरल सब्जेक्ट होने पर रेग्रेट हैविंग का यूज करेंगे। चलिए इसके कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। तो पहला सेंटेंस है, मुझे झूठ बोलने का अफसोस है। I regret having told a lie. I regret having told a lie. Next sentence देखते हैं, मुझे गाली देने का अफसोस है। I regret having abused. I regret having abused. मुझे चोरी करने का अफसोस है। I regret having stolen. I regret having stolen. मुझे लड़ाई करने का अफसोस है। I regret having fought. I regret having fought. और यदि सेंटेंस में नेगेटिव सेंस हो, जैसे कि किसी काम को ना करने के लिए अफसोस है या फिर कोई काम ना करने का अफसोस है, तब हम regret not having plus verb की थर्ड फॉर्म का यूज करते हैं। जैसे कि मुझे सच ना बोलने का अफसोस है, तो इसकी English होगी I regret not having spoken the truth. I regret not having spoken the truth. Next example देखते हैं, मुझे पैसा ना बचाने का अफसोस है। I regret not having saved money. I regret not having saved money.